हेलो बच्चों, हम लोग NCERT का semiconductor का चैप्टर कवर कर रहे थे, जिसमें मैंने आपको ऑन द बेसिस ऑफ, है ना, मतलब classification of materials on the basis of band gap, energy band gap and on the basis of conductivity पढ़ाया था। Semiconductor क्या होता है वो भी बताया था, वैक्यूम ट्यूब्स क्या होते हैं ये भी आपको बताया था, कैथोड रे ट्यूब क्या होता है ये भी आपको मैंने एक्सप्लेन किया था, इलेक्ट्रॉन क्यों जंप करते हैं, ठीक है, कंडक्शन बैंड क्या होता है, वैलेंस बैंड क्या होता है, आइसोलेटेड सिलिकॉन का एनर्जी लेवल कैसे डिसाइड होता है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन बहुत अच्छे से कर दिया था। ठीक है, आप वीडियोस देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा बच्चों। ठीक है, अब देखिए हम लोग आज के इस लेक्चर में जो NCERT का टॉपिक है Intrinsic semiconductor, उसको कवर करेंगे। Intrinsic का मतलब होता है बच्चों pure semiconductor. Intrinsic semiconductor का मतलब होता है pure semiconductor, है ना, pure semiconductor मतलब ऐसा कंडक्टर जिसमें कोई भी मिक्सिंग नहीं है, ठीक है, कोई भी इम्प्योरिटी मिक्स नहीं किया गया है। ओके, तो चलिए स्टेटमेंट्स हम लोग पढ़ते हैं और फिर उसको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। We shall take the most common, uh, cases, uh, most common case of germanium and silicon whose lattice structure is shown. ठीक है, यहाँ पर लैटिस स्ट्रक्चर दिया हुआ है। These structures are called diamond like structure, है ना, इसका जो लैटिस स्ट्रक्चर है उसको डायमंड लाइक, uh, डायमंड स्ट्रक्चर बोलते हैं, तो डायमंड जैसा दिखता ही है। ठीक है, each atom is surrounded by four nearest atoms. देखिए, each atom is surrounded by four nearest neighbours. We know that, है ना, we know that silicon and germanium have four valence electrons. बच्चों सिलिकॉन और जर्मेनियम के पास ना फोर इलेक्ट्रॉन्स होता है। ठीक है, और लैटिस में मतलब यहाँ पर अगर आप समझिए तो क्रिस्टल में एक सिलिकॉन जो होगा ना, और भी तो सिलिकॉन से चारों तरफ से घिरा हुआ होगा, ऐसे सराउंडेड होगा, तो उसी के बारे में लिखा है कि each each atom is surrounded by four nearest neighbours. ठीक है, in its crystalline structure every silicon and germanium atom tends to share one of its four valence electrons with each of its four nearest neighbors atoms and also to take share of one electron from each such neighbor. ठीक है, पहले इसको अंडरलाइन कर देता हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और उसके बाद आपको मैं डायग्राम के थ्रू समझा दूंगा इसको। देखिए, बोला गया कि जो हर एक सिलिकॉन या जर्मेनियम एटम है वो अपना एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन अपने नियरेस्ट जो उसके एटम्स हैं उनके एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर करता है। ठीक है, और जब ये शेयरिंग होता है बच्चों तो वहाँ पर एक कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, है ना, वहाँ पे एक कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। देखिए यहाँ दिखा देते हैं, this shared electrons, electron pairs are referred to as forming a covalent bond और सिंपली वैलेंस बॉन्ड, ठीक है। अब यहाँ पर कैसे होता है ये चीज़ें, है ना, तो देखिए जैसे एक, अब एक क्रिस्टल है तो उसमें बहुत सारे सिलिकॉन होंगे बच्चों, बहुत सारे जर्मेनियम एटम्स भी होंगे। तो अगर यहाँ पर देखिए तो इसके पास फोर वैलेंस इलेक्ट्रॉन है ना सिलिकॉन के पास, तो ये क्या करेगा, अपने बगल वाले सिलिकॉन से उसके एक इलेक्ट्रॉन से अपने एक इलेक्ट्रॉन का कोवेलेंट बॉन्ड बना देगा। इस टाइप से होता है, कोवेलेंट बॉन्ड बन जाएगा यहाँ पर, ऐसा कोवेलेंट बॉन्ड, ठीक है। इसके पास भी फोर है तो ये भी अपने साइड वाले से बनाएगा, ये भी अपने नेबर से बनाएगा, है ना, ये भी अपने यहाँ पे कोई नेबर सिलिकॉन है उससे बनाएगा, ठीक है, ये भी अपने नेबर सिलिकॉन से बनाएगा। देखिए ऐसे तो, तो चलते रहेगा प्रोसेस है, क्योंकि मतलब एक नहीं है, बहुत सारे लाखों करोड़ों सिलिकॉन से इसमें। तो ये जो बॉन्ड बन रहा है ना, यहाँ ये जो बॉन्ड बना है, ये जो बॉन्ड बना है, इसी को हम क्या बोलते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड या फिर वैलेंस बॉन्ड, है ना। ये जो बॉन्ड है इसी को बोलते हैं हम लोग कोवेलेंट, कोवेलेंट या फिर वैलेंस बॉन्ड, ठीक है। समझ में आ गया बच्चों, ये पूरा स्टेटमेंट का मतलब यही है। द टू शेयर्ड, देखिए the two shared electrons can be assumed to shuttle back and forth between associated atoms holding them together strongly. मतलब ये बैक एंड फोर्थ के बारे में बोल रहा है कि मतलब यहाँ पर, ठीक है, ये काफ़ी स्ट्रांगली एक दूसरे को होल्ड करके रखा है, ठीक है। तो दोनों शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, ओके, मतलब एक ये मतलब एकदम काफ़ी स्ट्रांगली एक दूसरे को पकड़ के रखे हुए हैं, मतलब बॉन्ड बना के रखे हुए हैं, ठीक है। तो कोवेलेंट बॉन्ड में तो बॉन्डिंग यहाँ पे स्ट्रांग होता ही है बच्चों, ओके। फिगर 14.4 symmetrically shows the two di-, uh, dimensional representation of silicon and germanium. ये तो खैर थ्री डी हो गया। देखिए इसमें एक सिलिकॉन है ना यहाँ पर, तो एक सिलिकॉन का यहाँ पर अपने नेबर्स के साथ इधर एक एटम ने बना, एक इलेक्ट्रॉन ने बना दिया बॉन्डिंग, एक इलेक्ट्रॉन इसका इधर बॉन्डिंग बनाया, एक इधर बनाया, एक इधर बनाया। तो देखिए इसके और ऑल फोर इलेक्ट्रॉन्स जो हैं कोवेलेंट में वो देखो बना रहा है ना बॉन्डिंग, ये थ्री डी हो गया और टू डी में यहाँ दिखा दिया मैंने, और उस इसने भी दिखाया NCERT में भी यहाँ पे टू डायमेंशन में दिखाया गया है, ठीक है। जो फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके वो अपने नेबर्स के साथ बॉन्डिंग बना रहे हैं, जिसको हम लोग कोवेलेंट बॉन्ड, ठीक है। और ये जो इलेक्ट्रॉन है इसको बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं हम लोग, इसको बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं, ठीक है, okay. And in figure 14.3 which over, uh, Overemphasizes the covalent bond, ठीक है। It shows an idealized picture in which no bonds are broken. यहाँ पर अभी कोई भी बॉन्ड मतलब ब्रेक नहीं हुआ है, ठीक है, all bonds are intact. Such a situation arises at low temperature. जब तक मतलब जब यहाँ पे देख रहे हैं ना हम लोग कि कोई भी कोवेलेंट बॉन्ड नहीं हुआ है, तो इस टाइप का जो सिचुएशन है वो हमेशा लो टेम्परेचर पे होता है। क्योंकि एक्चुअली में होता क्या है कि जैसे आप हाई टेम्परेचर देंगे ना, टेम्परेचर राइज करेंगे तो टेम्परेचर राइज करने से एनर्जी राइज करता है, और जब एनर्जी राइज करेगा तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये, ये अपना बॉन्ड ब्रेक कर देंगे, यहाँ से बाहर निकल जाएंगे, तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, एक वैकेंसी क्रिएट हो जाएगा जिसको होल्स बोल देंगे, और ये जो इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे उसको हम फ्री इलेक्ट्रॉन बोल देंगे, ठीक है। As the temperature increases more thermal energy becomes available to this electrons, ठीक है, ज़्यादा थर्मल एनर्जी अवेलेबल होगा, and some of this electrons may break away, मतलब ये कोवेलेंट बॉन्ड को ब्रेक कर लेंगे यहाँ पर। The thermal energy effectively ionizes only few atoms in the crystalline lattice structure, uh, lattice, crystalline lattice and creates a vacancy, and creates a vacancy, देखिए, and creates a vacancy in bond as shown in figure 14.5a, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, जब आप एनर्जी देंगे, ठीक है, तो वहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको, जैसे आपने एनर्जी दिया तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन ब्रेक हो गया। मैं आपको इधर बना देता हूँ डायग्राम तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे आपने एनर्जी दिया ना, तो यहाँ पर क्या होगा, ये कोवेलेंट बॉन्ड मैं एक दो दो लेकर के समझा देता हूँ आपको, क्लियर हो जाएगा दो से ही। तो यहाँ से ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है ना, ये इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएगा। तो जब ये इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा तो यहाँ पे एक वैकेंसी क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पे एक वैकेंसी क्रिएट हो गया, और जो इलेक्ट्रॉन था ना, जो फ्री, जो घूम रहा था, मतलब जो बाहर निकल गया, वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल फ्री हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसको बोल देंगे हम लोग फ्री इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन, और इसको बोल देंगे होल्स, ठीक है। इसको हम लोग बच्चों होल्स बोल देंगे। तो वही चीज़ यहाँ पर बोला गया है और वही चीज़ यहाँ पर डायग्राम में दिखाया गया है। डायग्राम आपको और अभी एक्सप्लेन करूंगा मैं इन दोनों डायग्राम्स को, ठीक है। ये डायग्राम है जब लो टेम्परेचर है, जब कोई भी कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक नहीं हुआ है, okay. The neighbourhood from which free, from which the free electron has come out leaves a vacancy with an effective charge plus Q, ठीक है। अब देखिए कहीं से अगर नेगेटिव चार्ज हटेगा बच्चों तो हम लोग ये मान लेंगे कि वहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, जस्ट एजम्पशन होता है। तो यहाँ जो होल्स होता है ना, होल्स को मतलब एक तो इमेजनरी है, है ना, रियल चार्ज तो है नहीं, होल्स, होल कोई चार्ज थोड़ी ना है बच्चों, तो रियल चार्ज नहीं है, इमेजनरी चार्ज है, तो उसको पॉजिटिव चार्ज मान लिया जाता है, उसको माना जाता है कि प्रोटॉन की तरह वो भी पॉजिटिव है, ठीक है।
This vacancy with the this vacancy with the effective positive electronic charge is called holes. हाँ, ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दिस वैकेंसी का मतलब हो गया holes, holes with effective positive electronic charge is called holes. The holes, the hole behaves as an apparent free charge, free charge, uh, free particle with effective positive charge. Apparent कहने का मतलब रियल नहीं है, ठीक है, एक इमेजनरी है। होल कोई चार्ज नहीं होता है बच्चों, ठीक है। होल कैसे मूव करता है ये भी आपको समझाया था पिछले वीडियो में मैंने, ठीक है। अब देखिए, in intrinsic semiconductors the number of free electrons है ना, N E is equal to number of free, uh, number of holes, that is N E is equal to N H is equal to N I. N I कहने का मतलब हो गया कि Intrinsic कैरियर कॉन्सेंट्रेशन, ठीक। अब देखिए आपको मैं समझा रहा हूँ कि यहाँ पर ये इक्वल क्यों हुआ। सबसे पहली बात बच्चों कि जो ये जो Intrinsic की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो Intrinsic या pure semiconductor, जो pure semiconductor है ये कंप्लीटली टेम्परेचर डिपेंडेंट है। सबसे पहली चीज़ आप इसको समझिए कि ये टेम्परेचर डिपेंडेंट है, मतलब अगर आप टेम्परेचर बिल्कुल लो रखेंगे ना तो यहाँ पर ना कोई फ्री इलेक्ट्रॉन होगा और ना ही कोई होल्स होंगे, है ना। जब आप देखिए यहाँ पर जब आप टेम्परेचर को बहुत ही लो रखते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर ना कोई फ्री इलेक्ट्रॉन होगा ना ही कोई होल्स होंगे बच्चों, ठीक है। बट जैसे ही टेम्परेचर राइज करेंगे कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होगा, और अगर कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होगा तो इस टाइप से यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएगा, जिसको हम लोग बोलेंगे कि अब फ्री हो चुका है बॉन्डिंग से, दैट मीन्स कि फ्री इलेक्ट्रॉन है। एंड यहाँ पे एक वैकेंसी क्रिएट हो गया जिसको हम बोल देंगे होल्स है, ठीक है, होल हो गया। समझ में आ गया बच्चों। तो अब आप देखिए कि यहाँ पर जितने भी कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होंगे, ठीक है, उतना ज़्यादा यहाँ पर number of holes and number of electrons निकलेगा। जैसे देखिए इधर में अगर मैं बोलूँ कि ये इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया, तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से अगर बाहर निकलेगा, ठीक है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन तो फ्री हो गया, बट यहाँ पर क्या क्रिएट हो गया, वैकेंसी। तो मतलब जो टेम्परेचर डिपेंडेंट है, ठीक है, pure semiconductor, इस pure semiconductor में जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतना ही नंबर ऑफ होल्स भी होंगे, ठीक है, क्योंकि कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होने की वजह से चार्ज कैरियर्स मिल रहा है। तो अगर कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होने से बच्चों चार्ज कैरियर्स मिलेगा तो ये तो क्लियर हो गया ना कि होल्स इज इक्वल टू क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन्स, ठीक, समझ में आ गया बच्चों आपको। तो वही चीज़ यहाँ पर है, ये बड़ी, अ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, इस चीज़ को आप ज़रूर याद रखिए इस फॉर्मूले को, ठीक है। यहाँ पे एन आई का मतलब होता है Intrinsic कैरियर कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है, मतलब pure semiconductor का जो कैरियर कॉन्सेंट्रेशन है। कैरियर बोलने का मतलब चार्ज कैरियर से मतलब है यहाँ पर।
Semiconductor possesses the unique property in which apart from electrons the holes also moves, है ना। होल्स यहाँ भी बच्चों यहाँ पर मूव करता है। अब यहाँ पर होल्स जस्ट एज्यूम किया जाता है मूव करता है, ठीक है। ये कैसे क्या होता है ये आपको बताया था मैंने प्रीवियस लेक्चर में, ठीक है। अभी भी आपको समझा देता हूँ एक बार फिर से। एक्चुअली में होल्स मूव नहीं करता बच्चों, होता है इसमें ये चीज़ कि जैसे मान लीजिए ये मैं बोलूँ कि ये वैलेंस बैंड हो गया और मैं बोल रहा हूँ कि ये कंडक्शन बैंड हो गया, ठीक है। तो अगर वैलेंस बैंड है, कंडक्शन बैंड है, तो अगर मैं बोलूँ कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो अगर कोई भी एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से ऐसे उठ करके यहाँ आ जाएगा, है ना, यहाँ पहुँच गया, ठीक, और इसके नीचे भी इलेक्ट्रॉन था, तो अब इसमें क्या होता है कि जब ये इलेक्ट्रॉन हटेगा ना यहाँ से, तो यहाँ पर एक वैकेंसी क्रिएट होगा, ठीक है। तो वैकेंसी क्रिएट होगा तो क्या होगा, इसके नीचे वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो इसको फिल कर देगा। तो जब नीचे वाला इलेक्ट्रॉन जब यहाँ पहुँच जाएगा तो यहाँ पर एक वैकेंसी क्रिएट हो जाएगा। तो अब क्या हुआ, देखिए होल्स को हम क्या बोलेंगे कि यहाँ पर नया होल बन गया, दैट मीन्स कि वही होल यहाँ उठ के आ गया, ऐसा भी बोल सकते हैं हम लोग कि वो इलेक्ट्रॉन इधर गया तो ये वाला होल इधर मूव कर गया, ऐसा हम बोल सकते हैं। बट एक्चुअली हो क्या रहा है, तो दूसरा इलेक्ट्रॉन जंप कर गया प्रीवियस वाले होल में, है ना, मतलब यहाँ से इलेक्ट्रॉन जंप कर गया इधर, इसीलिए यहाँ पर होल मूव कर गया और यहाँ का होल फिल हो गया, ठीक है। तो एक्चुअल में होल मूव नहीं करता है, हाँ, बट हम बोल सकते हैं मूवमेंट करते हुआ क्योंकि होल शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है। The movement of holes can be, देखिए the movement of holes can be visualized as shown in figure 14.5b. An electron from the covalent bond at site 2 may jump to the val-, uh, the vacant site 1. देखिए यहाँ पर जैसे यहाँ से कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक हुआ बच्चों, तो यहाँ पर होल क्रिएट हो गया, ठीक है। और जो थर्मली जनरेटेड, थर्मली जनरेटेड जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स था, थर्मली जनरेटेड करने का मतलब जो टेम्परेचर राइज करने से जो इलेक्ट्रॉन फ्री हुआ था, क्योंकि टेम्परेचर राइज करने पे एनर्जी बढ़ता है, जब एनर्जी बढ़ता है तो कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होता है, तो उसको हम थर्मली जनरेटेड फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी बोलते हैं। तो यहाँ पे होल जो बना था ना, देखिए इस होल को यहाँ का इलेक्ट्रॉन है ना, इधर, इधर का इलेक्ट्रॉन आके फिल कर देगा। देखिए वही दिखाया इस, इस डायग्राम में कि यहाँ जो होल था उसको यहाँ का इलेक्ट्रॉन जाकर फिल करेगा। जब यहाँ का इलेक्ट्रॉन जाकर फिल करेगा तो यहाँ पर क्या होगा, वैकेंसी क्रिएट होगा। समझ में आ गया ना, यहाँ पर वैकेंसी क्रिएट होगा, ठीक है। और उसी चीज़ को मैंने यहाँ दिखा दिया था इस तरीके से, और वही सेम चीज़ को यहाँ लिखा हुआ है कि an electron from the covalent bond at site 2, देखिए एट साइट 2, ये साइट 2 है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन है ना jump to vacant site 1, jump to vacant site 1, ये साइट 1 है, साइट 1 है, यहाँ पर जंप कर गया, तो यहाँ पर होल्स बन गए, ठीक है।
Thus after such a jump the hole at hole is at site 2 and site 1 has now an electron. ठीक है, देखिए इसको अंडरलाइन कर दिया जाए बच्चों, एन इलेक्ट्रॉन, ये बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, है ना, आप इसको ज़रूर याद रखिए और समझिए इस चीज़ को। मैंने अभी जस्ट समझाया आपको कि होल वन है ना, वहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन जंप कर जाता है साइट टू से, मतलब दूसरे कोवेलेंट बॉन्ड से, दूसरे कोवेलेंट बॉन्ड से एक इलेक्ट्रॉन जंप कर जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको। देखिए यहाँ जो वैकेंसी क्रिएट हुआ था ना होल्स का, टेम्परेचर राइज करने से, इस जगह पे यहाँ का इलेक्ट्रॉन चला गया तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन फिल हो गया और यहाँ पर एक वैकेंसी क्रिएट हो गया। उसी चीज़ को पूरा ये अंडरलाइन जो किया है मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। ठीक है, apparently the hole has moved from site one to two, है ना, मतलब एक से दो पर मूव कर गया है। ठीक है, मतलब यहाँ पर हम बोलेंगे कि होल्स यहाँ पर मूव कर चुके हैं। ठीक है, okay. Note that electron originally set free is not involved is not involved in this process of hole motion. यहाँ पर जो ये इलेक्ट्रॉन जो फ्री हो चुका था बच्चों, है ना, यहाँ जो इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया था ना, ये इलेक्ट्रॉन का इस इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट में या होल्स के यहाँ से यहाँ पहुँचने में इस इलेक्ट्रॉन का कोई रोल नहीं है। ये फ्री हो चुका है, अपना घूम रहा है आराम से, है ना, उसका कोई यहाँ पर रोल नहीं है। ठीक है, ओके। अब देखिए, the free electron moves completely, the free electron moves completely independently as a conduction electron and gives rise to an electron current, ठीक है, आई ई। अब ये जो कंडक्शन, ये जो है ना इलेक्ट्रॉन, ये as a conduction electron move करेगा, जिसकी वजह से करंट आई ई होगा। आई ई बोलने का मतलब हुआ कि current due to electron under an applied electric field, under an applied electric field. अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड देंगे तो ही होगा, क्योंकि करंट इलेक्ट्रिसिटी में इस चीज़ को आपको, अ, बताया जाता है कि किसी भी कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट तभी होता है जब हम बैटरी कनेक्ट करते हैं। और बैटरी कनेक्ट करने से क्या होता है बच्चों कि एक पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव टर्मिनल, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है, जिसकी वजह से अंदर में एक इलेक्ट्रिक फील्ड मिलता है, है ना, मेटल सरफेस के अंदर। और वो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करता है कि इलेक्ट्रॉन को इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन के अपोजिट फोर्स लगा के मूव कराता है। तो अगर इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो करंट भी होगा। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ लिखा है कि अगर जो ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन है बच्चों, जो कंडक्शन इलेक्ट्रॉन है, ये कंप्लीटली जब फ्री हो गया है तो उसकी वजह से करंट मिलेगा यहाँ पर, ठीक है, एंड होल्स मूव कर रहा है तो उसकी वजह से भी मिलेगा। ठीक है, remember that the motion of hole is only convenient way of describing the Actual motion of bound electrons, ठीक है। Whenever, whenever there is an empty bond anywhere in the crystal under the action of an electric field, the holes move towards negative potential, ठीक है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर जो होल्स हैं वो नेगेटिव पोटेंशियल की तरफ जाता है। मतलब यहाँ पर मान लीजिए अगर मैं अगर इसको Semiconductor मान लेता हूँ और मैं बोलूँ कि यहाँ पर ये होल्स हैं तो ये होल्स क्या होंगे, इधर जाएँगे, ठीक है, क्योंकि होल्स को पॉजिटिव माना जाता है ना। देखिए यहाँ पर दिखाया था आपको, यहाँ पर देखिए the vacancy with effective positive electronic charge is called holes. मतलब होल्स को पॉजिटिव माना जाता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन निकल गया है। तो, तो क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज किधर अट्रैक्ट होगा, नेगेटिव टर्मिनल की तरफ, एंड जो नेगेटिव होगा इलेक्ट्रॉन वो कहाँ जाएगा, पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ अट्रैक्ट होता है बच्चों, ठीक है। उसी चीज़ को यहाँ लिखा गया है, whenever there is an empty bound, empty bond anywhere in the crystal under the action of, uh, electric field, this holes moves towards negative potential giving the hole current IH, ठीक है, जो अभी बता रहा था IH। The total current I is the sum of, sum of uh, electron current and holes current, क्योंकि यहाँ पे दोनों मूव कर रहा है, इलेक्ट्रॉन और होल दोनों मूव कर रहा है, तो इन दोनों की वजह से करंट होगा। तो अगर इन दोनों की वजह से करंट होगा बच्चों तो हम क्या लिखेंगे, I is equal to I E plus I H, I is, I is equal to I E plus I H, ठीक है। मतलब होल्स प्लस इलेक्ट्रॉन्स दोनों की वजह से जो करंट होगा दोनों को ऐड कर दो तो आपको टोटल करंट यहाँ पर मालूम हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, it may be noted that apart from, apart from the process of generation of conduction electron and holes, simultaneous process of recombination occurs in the, in which the electrons recombine with the holes at equilibrium, ठीक है। The rate of generation is equal to rate of recombination of charge carriers. The recombination occurs due to electron colliding with a hole, ठीक है। यहाँ पर देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला गया कि एट इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम पे अगर हम देखें तो the rate of generation is equal to, the rate of generation is equal to rate of recombination of charge carriers. The recombination occurs due to an electron colliding with the hole. मतलब जिस रेट से, है ना, ये जो प्रो-, दो डायग्राम बनाया गया है, मतलब ये नहीं कि एक पहले हो गया तब दूसरा यहाँ पर होगा, ऐसा नहीं होगा। जैसे ही यहाँ पर जनरेट हुआ वैसे ही यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ जंप कर गया, ठीक है। हम साइमल्टेनियस है ना, no delay no lag, simple, मतलब एकदम क्रिएट जनरेट, मतलब यहाँ पर ये होल्स बनाए तो, तो यहाँ पहुँच गया ये, ठीक है ना। मतलब यहाँ पर साइट वन पे जो होल था वो तुरंत फिल हो जाता है जैसे यहाँ पे बॉन्ड ब्रेक होता है, ठीक है। तो यहाँ पर रिकॉम्बिनेशन भी तो हुआ ना, जब इलेक्ट्रॉन यहाँ आएगा होल्स के अंदर तो यहाँ तो रिकॉम्बिनेशन हो गया, ठीक है। तो मतलब इक्विलिब्रियम पे, इक्विलिब्रियम बोलने का मतलब हुआ बच्चों, ठीक है, कि जब सेम रेट होना, ठीक, तो इक्विलिब्रियम पे क्या होगा कि दोनों का रेट सेम हो जाएगा, रिकॉम्बिनेशन का एंड जनरेशन का, है ना, पूरा रेट कंप्लीटली यहाँ पर सेम हो जाएगा, ठीक। तो ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर दोनों एक साथ चलते रहता है, ओके, देखिए यहाँ पर an intrinsic semiconductor will behave like an insulator. ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये नॉलेज के लिए आप याद रखिए। क्वेश्चन में आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है, ठीक है, या फिर असर्शन रीजन में will behave like an insulator at zero kelvin, क्योंकि मैंने आपको अभी जस्ट कुछ देर पहले समझाया था कि जो pure semiconductor होता है बच्चों, ये pure semiconductor ना टेम्परेचर डिपेंडेंट होते हैं, है ना, टेम्परेचर डिपेंडेंट होते हैं। तो सोचिए अगर आप जीरो केल्विन करेंगे तो जीरो केल्विन बोलने का मतलब क्या होता है कि minus two seventy three degree Celsius, ठीक है। तो उतने टेम्परेचर पे आप जाएँगे, मतलब इतना नीचे हो जाएँगे आप, जीरो केल्विन चले जाएँगे, तो इलेक्ट्रॉन मूव नहीं कर पाएगा क्योंकि, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को एनर्जी नहीं मिलेगा। तो अगर इलेक्ट्रॉन को एनर्जी नहीं मिलेगा तो ये इलेक्ट्रॉन्स जंप कैसे करेंगे, वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में कैसे जाएँगे बताइए, नहीं जा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए बोला गया कि तब उस केस में जब इलेक्ट्रॉन्स जंप नहीं कर सकते तो ना कोई फ्री इलेक्ट्रॉन होगा ना ही कोई होल्स होंगे। तो अगर कोई फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी नहीं होगा, कोई होल्स भी नहीं होंगे, तो फिर यहाँ पर करंट का फ्लो कैसे होगा, नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, it is the thermal energy at high temperature which excites some electrons from the valence band to the conduction band, ठीक है। देखिए अभी जस्ट मैंने आपको बोला था कि वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में हायर टेम्परेचर पे, जो कि जीरो से केल्विन से ज़्यादा होना चाहिए, कुछ इलेक्ट्रॉन्स को ये एनर्जी देके एक्साइट करता है, जिससे कि वो इलेक्ट्रॉन्स वैलेंस बैंड से जंप करके कंडक्शन बैंड के अंदर चले जाते हैं, है ना, कंडक्शन बैंड के अंदर चले जाते हैं, ठीक है, from valence band to conduction band, okay. These thermally excited electrons at T greater than 0 Kelvin partially occupy the conduction band. Therefore, energy band diagram of an intrinsic semiconductor will be shown in figure. Some electrons are shown in the conduction band. These have come from valence band, uh, leaving equal number of holes. ठीक है, मतलब ये सारी चीज़ तो पहले भी एक्सप्लेन कर चुका था मैं, ठीक है, कि जैसे ही यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एक जाएगा तो एक वैकेंसी क्रिएट हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ गया तो यहाँ हो गया, तीन इलेक्ट्रॉन गया तो तीन वैकेंसी क्रिएट हो गया, अगर चार इलेक्ट्रॉन जाएगा तो चार वैकेंसी क्रिएट होगा। तो जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जाएँगे उतनी ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पर बच्चों क्रिएट होंगी, ठीक है। अब extrinsic आपको समझाऊँगा, बट उसके पहले यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ देखिए, carbon silicon germanium have same lattice structure, why carbon is insulator while silicon germanium intrinsic semiconductors. देखिए इसका सॉल्यूशन दिया हुआ है, आपको मैं समझा देता हूँ, ठीक है, मुझे तो मालूम ही है, आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ इसी के स्टेटमेंट से, है ना।
The four bonding electrons of carbon, silicon, germanium like, lie respectively in the second, third and fourth orbit, ठीक। Hence energy required to take out an electron from these atoms, मतलब यहाँ पे आयोनाइजेशन एनर्जी की बात हो रही है, ठीक है, जो एनर्जी है, जो एनर्जी बैंड गैप उसकी बात हो रही है, will be least for germanium followed by silicon and highest for carbon. Hence number of free electrons for conduction in germanium and silicon are significantly low and negligibly small for carbon. मतलब बच्चों जो कार्बन के अंदर, जैसे मान लो कि अगर यही वाला जो है ना डायग्राम अगर कार्बन का होता तो यहाँ पर ना कार्बन के लिए ये चीज़ ऑब्जर्व किया गया है कि ये जो एनर्जी यहाँ चाहे देना पड़ेगा इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए वो बहुत ज़्यादा देना पड़ता है, मतलब थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज़्यादा देना पड़ता है, जबकि सिलिकॉन और जर्मेनियम के लिए थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम एनर्जी देना पड़ता है, ठीक है, थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम एनर्जी देना पड़ता है, ठीक है। तो जिसमें एनर्जी हमें कम सप्लाई करना पड़ेगा वही हमारे लिए अच्छा वो सुटेबल होगा, जिसमें ज़्यादा एनर्जी सप्लाई करना है वो हमारे लिए सुटेबल और अच्छा नहीं है बच्चों। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा Intrinsic semiconductor. अब मैं आपको extrinsic पढ़ाऊंगा। Extrinsic मतलब हो गया बच्चों यहाँ पर इम्प्योरिटी का मिक्स करना, मतलब अगर pure semiconductor में आपको इम्प्योरिटी मिक्स कर देते हैं तो वो extrinsic semiconductor बच्चों बन जाता है, ठीक है, ठीक। अब यहाँ पर ज़रूरत क्यों पड़ रही है हम लोग इम्प्योरिटीज़ को मिक्स करने की, ठीक है, इस चीज़ को हम लोग यहाँ पर समझेंगे, ठीक है। देखिए, the conductivity of an intrinsic semiconductor depends on its temperature. Temperature पर डिपेंड करता है, ये मैंने आपको समझाया भी था, क्योंकि टेम्परेचर इंक्रीज करने से कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक हो रहा था, कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होने से इलेक्ट्रॉन एंड होल्स मिल रहे थे। But at room temperature its conductivity is very low. Room temperature पर कंडक्टिविटी बहुत ही लो होता है। एक मिनट जरा इसको मैं यहाँ पर अंडरलाइन कर दूं, okay, very low. As such no important electronic devices can be developed using this semiconductors. मतलब Intrinsic semiconductor का यूज करके हम लोग कोई भी इंपॉर्टेंट डिवाइसेस नहीं बना सकते हैं क्योंकि टेम्परेचर कम होता है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए कोई, आप ऐसा कोई भी कंट्री का, जैसे स्विट्जरलैंड हो गया, ठीक है, नॉर्वे हो गया, या फिर इंडिया में ही कश्मीर हो गया, ठीक है, ऐसी कोई भी जगह जहाँ पे स्नोफॉल होता है, जहाँ पर टेम्परेचर माइनस में होता है, ठीक है, आप वहाँ पर आप फ़ोन लेके जाते हैं, अगर मान लीजिए आपका जो मोबाइल फ़ोन है, अगर आपका मोबाइल फ़ोन pure semiconductor से बना होता और आप वहाँ लेकर जाते तो ये काम नहीं करता क्योंकि टेम्परेचर तो नेगेटिव में है, है ना, और करता भी तो बहुत ही धीरे धीरे काम करता, ठीक है, मतलब एक तरह से इतना स्लो काम करता है कि वो नहीं करता तो अच्छा रहता। <laughs> ठीक है बच्चों, तो अगर नहीं करता तो ज़्यादा अच्छा रहता, ऐसा मतलब इतना स्लो काम करता pure semiconductor पे। ओके, सो अब ये मतलब डिसाइड हुआ कि भाई जब ये काम ही नहीं करेगा तो हमारे इस मतलब क्या यूज़ का है semiconductor, किसी यूज़ का नहीं है अपने। अरे काम तो आना चाहिए ना, तभी तो हम इसको यूज़ कर पाएंगे ना। ठीक है, अब आप बार बार टेम्परेचर थोड़ी ना लेकर लाइटर घूमेंगे या, या फिर जाके फ़ोन को रखेंगे है ना आग के पास जो गर्म हो और टेम्परेचर राइज हो और कोवलेंट बॉन्ड ब्रेक हो, ऐसा तो नहीं कर सकते हम लोग। ठीक है, तो फिर क्या डिसाइड हुआ कि ठीक है हम ऐसा करते हैं कि semiconductor तो रहने ही देते हैं, इसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ को मिक्स कर देते हैं और ऐसे इम्प्योरिटीज़ को मिक्स करते हैं जिसके पास चार्ज कैरियर्स तो हो, है ना, और उन, उन चार्ज कैरियर्स को हमें टेम्परेचर से ब्रेक करने की ज़रूरत नहीं पड़े, टेम्परेचर राइज करके ब्रेक कराने की ज़रूरत नहीं पड़े, ऐसे चार्ज कैरियर्स उनके पास होने चाहिए। ठीक है, ये बोला गया। Hence there is necessity of improving their conductivity. This can be done by make, uh, by making use of impurities, है ना, impurities का यूज करके। When a small amount, say a few parts per million of a suitable impurity is added to the pure semiconductor, है ना, pure semiconductor में कुछ ऐड किया गया। देखिए मैं यहाँ पर अंडरलाइन कर देता हूँ। The conductivity of semiconductor increases, increased manifolds, ठीक है। Such materials are known as extrinsic और impurity semiconductor, ठीक है। ऐसे मटेरियल्स जिनमें हम लोग इम्प्योरिटी मिक्स किए उसको बोल देते हैं extrinsic semiconductor या फिर इम्प्योरिटी सेमीकंडक्टर्स, ठीक है। अब कैसे मटेरियल्स का मिक्सिंग करते हैं, इम्प्योरिटीज क्या होते हैं, कौन से होते हैं, ये चीज़ आपको भी समझाऊंगा अभी। The deliberate addition of desirable impurities is called doping, है ना, is called doping. The deliberate addition of desirable impurities is called doping and the impurity atoms are called dopants. Such materials is also called doped semiconductor, ठीक है। जो इम्प्योरिटीज हम यूज़ करते हैं डोपिंग करने के लिए उसको हम उसको बोलते हैं डोपेंट, एंड ये जो, जो हम जो मेथड से ऐड करते हैं उसको बोलते हैं डोपिंग, ठीक है बच्चों। And such materials is also called doped semiconductor, मतलब जो मिक्सिंग के बाद जो semiconductor बनता है ना उसको डोप्ड semiconductor भी बोलते हैं या extrinsic बोलते हैं, ठीक है, या फिर इम्प्योरिटी semiconductor बोलते हैं, ठीक है। Semiconductor लैटिस, अब देखिए यहाँ पर the dopant has to be such that it does not distort the original pure semiconductor lattice structure. Dopant इस तरीके से हमें लेना है बच्चों दैट इज जो हमें इम्प्योरिटी लेना है वो इस तरीके से लेना है कि वो ओरिजिनल semiconductor के स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब नहीं करे, ठीक है। It occupies only a few, a very few original semiconductor atoms sites in the crystal. A necessary condition to attain this is that the size of dopants and the semiconductor atoms should be nearly same, है ना। ये सबसे मतलब इंपॉर्टेंट कंडीशन है, ठीक। आपको इस चीज़ को याद रखना होगा। देखिए, a necessary condition to attain this is that the size of dopant and the semiconductor atoms should be nearly the same, ठीक है। इनका जो साइज होना चाहिए वो सेम होना चाहिए ऑलमोस्ट, ठीक है। There are two types of dopants use in doping, ठीक है। यहाँ दो टाइप का डोपिंग, अ, यूज किया जाता है, डोपेंट्स को यूज करते हैं हम लोग। एक होता है टेट-, अ, टेट्रावैलेंट, ठीक है, सॉरी, अ, पेंटावैलेंट, एक होता है ट्राईवैलेंट, ठीक है। यहाँ बोला गया there are two types of dopants use in doping the tetravalent silicon germanium. पहला होता है बच्चों पेंटावैलेंट। अब पेंटावैलेंट में वैकेंसी देखिए यहाँ पर पाँच इलेक्ट्रॉन होता है इसके पास, ठीक है। आप ध्यान रखिएगा पेंटावैलेंट के अंदर फाइव है ना आउटर मोस्ट ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक। इसके बाद देखिए इसके एग्जाम्पल्स क्या है। इसके एग्जाम्पल्स है बच्चों आर्सेनिक, एंटीमोनी, फॉस्फोरस, ये पेंटावैलेंट के एग्जाम्पल्स हो गए बच्चों, ठीक है। अब पेंटावैलेंट से क्या फ़ायदा होगा ये आपको मैं समझाऊंगा, डायग्राम के थ्रू समझाऊंगा। अभी आप स्टेटमेंट्स पे सिर्फ फोकस कीजिए। ट्राईवैलेंट, ठीक है, पेंटावैलेंट और ट्राईवैलेंट। ट्राईवैलेंट होता है इंडियम, बोरॉन, एल्यूमिनियम, इसके पास तीन ही इलेक्ट्रॉन होता है इसके वैलेंस में, ठीक है, और इसके पास फाइव इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर we shall now discuss how the doping changes the number of charge carriers, ठीक है, and hence conductivity of semiconductors. Silicon and germanium belongs to fourth group in the periodic table, therefore we choose the dopant element from nearby fifth or third group, expecting and taking care that the size of dopant atom is nearly the same as that of silicon and germanium. Same लेना होता है। Interestingly, the pentavalent and trivalent dopant in silicon and germanium give two entirely different types of semiconductors as discussed below, N type, P type. ये मैं आपको N type और P type ना ये समझाऊंगा अलग से, ठीक है। ये इस पे मतलब आपको एक वीडियो प्रॉपर बना करके ये सारे जो N type P type है ना इसके यही आपको समझाऊंगा NCERT के लैंग्वेज से, बट नेक्स्ट वीडियो में। अभी आपको मैं यहाँ पर एक बार समझा देता हूँ थोड़ा कि मिक्सिंग से क्या होता है। देखिए सपोज करें अपने पास फॉस्फोरस है, थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको आइडिया दे देता हूँ, बाकी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रॉपर समझाऊंगा इसके बारे में। जैसे मान लीजिए मैंने फॉस्फोरस मतलब पेंटावैलेंट को मिक्स किया सिलिकॉन के साथ, ठीक है, semiconductor मिक्स किया, तो अभी मैंने यहाँ पे सिर्फ फॉस्फोरस पे चार ही इलेक्ट्रॉन दिखाया है, जबकि होता पाँच है। मैं दिखाऊंगा फिफ्थ इलेक्ट्रॉन भी, ठीक है। अब देखिए जब जैसे आपने यहाँ मिक्सिंग किया तो यहाँ पे क्या हुआ कि पेंटावैलेंट के पास पाँच इलेक्ट्रॉन होता है, तो इसके पास जो चार इलेक्ट्रॉन है, इसके पास पेंटावैलेंट के पास, दैट इज फॉस्फोरस के पास, इसके ऑल फोर इलेक्ट्रॉन्स, मतलब फाइव में से four electrons, out of five four electrons इसके कोवेलेंट बॉन्ड बना ले रहे हैं, किसके साथ, सिलिकॉन के साथ। बट एक इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे फ्री रह गया, ठीक है, ये तो फ्री है, मतलब कंप्लीटली फ्री भी नहीं है बट एक तरह से फ्री है, क्योंकि इसको एनर्जी अपने को बहुत ही कम देना पड़ेगा, zero point zero five electron volt, तो इतना एनर्जी तो मिल जाता है आसानी से बच्चों, ठीक है। तो इतना कम एनर्जी देना पड़ेगा इसको फ्री करने के लिए, तो मतलब इसको फ्री मान लीजिए आपकी फ्री इलेक्ट्रॉन है। तो अब देखिए, अब हमें कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक किए हुए ना, बिना ब्रेक किए हुए हम लोग को फ्री इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, मिल रहा है ना, ठीक है। तो हम लोग को बिना कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक किए हुए फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मिल रहा है, ओके। कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक करने की जरूरत नहीं है, मतलब टेम्परेचर राइज करने की जरूरत आपको नहीं है। आप किसी भी टेम्परेचर पर रहेंगे तो आपको एक फ्री इलेक्ट्रॉन मिलेगा ही मिलेगा। तो उस तरीके से, से सोचिए, अगर आप दस फॉस्फोरस मिक्स करेंगे तो दस फ्री इलेक्ट्रॉन मिलेगा, अगर आप बीस फॉस्फोरस मिक्स करेंगे तो आपको बीस मिलेगा, ठीक है। अगर आप चालीस मिक्स मिक्स करेंगे तो आपको चालीस मिलेगा, ठीक है। समझ में आ गया ना बच्चों? तो इस तरीके से मतलब अपने को बिना टेम्परेचर राइज किए हुए यहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स मिल जाते हैं। और इसी टाइप से होल्स भी मिलते हैं। तो होल्स कैसे मिलते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स में और क्या क्या कॉन्सेप्ट हो सकता है, कितना एनर्जी देना पड़ता है, ये सारी चीज़ें आपको मैं नेक्स्ट जो वीडियो होगा बच्चों उसमें एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। आई होप अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो आप ज़रूर इसको, वीडियोस को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू बच्चों।